हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज विद्युत धारा का ये तीसरा पार्ट है जिसमें आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो है ओम का नियम। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बिना देर किए शुरू करते हैं ओम का नियम। उसके बाद हम ओम के नियम के बाद प्रतिरोध पढ़ेंगे और उसके बाद ओम के नियमों का हम जो है जो उसको ओम के नियमों का जो फॉर्मूला होता है उसे हम प्रूफ करेंगे। ठीक है, उसके बाद मतलब ओम के नियमों का सत्यापन करेंगे और उसके बाद हम pratirodh ko prabhavit karane vale karak के बारे में, मतलब ये चार टॉपिक हमने क्लियर करने वाले हैं, आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। तो चलिए दोस्तों बिना देर के शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ओम का नियम। ठीक है, तो सबसे पहले आता है ओम का नियम। ठीक है, तो ओम का नियम है क्या। ठीक है, तो यह आपको हमेशा याद रखना है कि ये क्या है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। ठीक है, तो समझिए एक फिगर के माध्यम से हम समझ जाते हैं आपको। ठीक है, मतलब ये कोई चालक तार है। ठीक है, ये मान लेते हैं ये कोई चालक तार है। ठीक है, ये हम मान लेते हैं एक चालक तार है जिसमें हमने आई धारा प्रवाहित किया, जिसमें हमने आई धारा प्रवाहित किया, तब इस चालक के सिरों पर विभव क्या उत्पन्न हो गया, इस चालक के सिरों पर उत्पन्न मतलब विभवांतर क्या हो गया, भी उत्पन्न हो गया। ठीक है, या विभव उत्पन्न हो गया, मतलब जब चालक में हमने आई धारा प्रवाहित किया तो इसमें विभव क्या हो गया, भी उत्पन्न हो गया। ठीक है, चालक के मतलब अब याद रखेंगे इसमें चालक का गुण होता है कि चालक के भौतिक अवस्था में, ठीक है, याद रखेंगे चालक का गुण होता है कि मतलब भौतिक अवस्था में में बिना परिवर्तन किए किए ठीक है, बिना परिवर्तन किए। ठीक है, मतलब चालक जो है उसके लंबाई चौड़ाई उस, उसके तापमान को बिना परिवर्तन किए उस चालक में उत्पन्न विद्युत वाहक, उस चालक के सिरों पर उत्पन्न विद्युत वाहक उत्पन्न विद्युत मतलब उत्पन्न विभव उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। आपको समझ में नहीं आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी समझ जाएंगे। ठीक है, मतलब कहने का बस इतना, मतलब इसमें समझने की यही बात है कि जो चालक होता है उसके भौतिक अवस्था मतलब लंबाई चौड़ाई में बिना परिवर्तन किए किए और उसमें धारा प्रवाहित करते हैं तो उसके विद्युत वाहक जो विभव होता है उसके समानुपाती होता है। कहने का टोटल मतलब ये है कि जो विभव उत्पन्न होगा, ये चालक के सिरों पर जो विभव उत्पन्न होगा वो उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होगा। ठीक है, मतलब चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव जो उत्पन्न होगा उसमें प्रवाहित धारा के क्या होगा, समानुपाती होगा। ये क्या है, ये विभव है, ठीक है, और ये क्या है, ये विद्युत धारा है, ठीक है। तो हमने कहा कि चालक के, समझिएगा यही आपको लिखना भी है ओम के नियमों में, ये कथन है। कथन क्या लिखेंगे कि चालक के, ये चालक है, चालक के भौतिक अवस्था में बिना परिवर्तन किए चालक के सिरों पर, चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव उसमें प्रवाहित विद्युत धारा के समानुपाती होता है। ये क्या है, ये समानुपाती है, इसे हिंदी में क्या कहते हैं, समानुपाती, या हम अनुक्रमानुपाती भी कहते हैं, ठीक है। तो आप क्या कहेंगे, ये क्या है, चालक है। देखिए फिगर के माध्यम से आपको समझना चाहिए, चालक है, आपको रटना नहीं है, ठीक है। समझिए क्या कहा जा रहा है कि चालक के भौतिक अवस्था में बिना परिवर्तन किए चालक में प्रवाहित, चालक में, चालक के सिरों पर, मतलब जो चालक है उसके सिरों पर उत्पन्न विद्युत, उत्पन्न विद्युत विभव उसमें प्रवाहित विद्युत धारा के समानुपाती होता है। समझ में आया, समझ में आ गया होगा, ठीक है। परंतु जो कमजोर स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं एक बार और बताऊंगा, उसके बाद मैं लिखवाऊंगा भी। और आप अगर तेज होंगे, आप अगर अच्छे से समझ गए होंगे तो लिखे नहीं है तो कॉपी पेन में लिखिए जब बोला जा रहा है तो। तो क्या लिखना है कथन में कि चालक के भौतिक अवस्था में बिना परिवर्तन किए, ठीक है, चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव उसमें प्रवाहित विद्युत धारा के समानुपाती होता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया, ठीक है। मैं इसको लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ही लिखूंगा, ठीक है, यहाँ पर ही लिखूंगा, ठीक है। ऊपर मतलब इसको मिटकाना पड़ेगा, तो इसका हम कथन लिखेंगे, ठीक है, कथन, ठीक है, कथन लिखेंगे ओम के नियमों का। तो यहाँ पे हमने भले ऊपर हेडिंग डाला है, यहाँ पे कथन लिख दे रहे हैं। यही लिखना है आपको कथन में कि चालक के भौतिक अवस्था में बिना परिवर्तन किए चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव उसमें प्रवाहित विद्युत धारा के समानुपाती होता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया कथन। कथन में क्या कहा जा रहा है, जो हमने पहले बताया वही सिंपल से लिखा गया है क्या, कि चालक के भौतिक अवस्था में बिना परिवर्तन किए, मतलब उसकी चौड़ाई लंबाई में बिना परिवर्तन किए चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव उसमें प्रवाहित विद्युत धारा आई के क्या होता है, समानुपाती होता है। कुल कहने के बात है कि जो भी होगा वो समानुपाती होगा आई, जहाँ भी क्या है चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव है, ये क्या है धारा है, और यहीं से भी समानुपाती का चिन्ह हटता है तो इक्वल का आता है इक्वल, और यहाँ पे एक नियतांक आर आता है, आर आई हो जाएगा। आर यहाँ पे क्या है, आर ही, आर को अगर ये आई है इधर हम भेजेंगे तो इधर गुणा में है, इधर आएगा तो इक्वल में, तो यहाँ पे भाग में हो जाएगा, तो मतलब यहाँ से R equal to V by I निकल गया। तो यहाँ से हम जान गए ये जो आर है ये आर ही क्या है, आर प्रतिरोध है, ठीक है, आर ही क्या है प्रतिरोध है, ये क्या है विभव है, और ये क्या है धारा है, ठीक है। तो यहीं से हमें प्रतिरोध का भी क्या निकल गया, फॉर्मूला निकल गया, ठीक है, ओम के नियमों से। तो सिंपल से आपको क्या करना है, ओम का नियम ये कथन लिखना है, उसके बाद ये फ-, ये आपको लिखना है, ये फिगर बना लेना है, उसके बाद आपको यहाँ से सिंपल से आपको लिख देना है। या फिगर इतना ऊपर का मत बनाइएगा, सिंपल से ओम का नियम में कथन लिखकर और यहाँ से नीचे का सब इतना उतार लीजिएगा, ठीक है। तो आपका ओम का नियम हो गया, ओम के कथन आपने समझ लिया, ठीक है। अब हम देखेंगे प्रतिरोध के बारे में, ठीक है, मतलब इस फॉर्मूले के बारे में कि प्रतिरोध का हम सिंपल से हम इसका डिफिनीशन कैसे करेंगे। तो इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, ठीक है। आपको अगर अच्छे से समझ में नहीं आया होगा, ठीक है, तो आपको सबसे पहले इसको पुनः एक बार वीडियो को रिपीट करके देख लेना है, ठीक है। और आपको कभी भी अगर आपको भूल जाते हैं तो वीडियो को पुनः से चालू करके आप याद करेंगे ना तो समझने से, या तो आप फिगर के माध्यम से आप ऐसे मतलब अपने कॉपी पेन पे आप ऐसे बनाइए कि आपको समझ में फिगर को देखने के बाद आपको कथन को पढ़ना या रटना ना पड़े, वहीं से समझ कर आप तुरंत दिमाग में बैठा लीजिए। या आपको दिक्कत हो रहा है तो तुरंत वीडियो को उसी समय ऑन कीजिए और वीडियो को देखिए इसको, ठीक है। आप सिंपल से लिख लेंगे यूट्यूब पे कि ओम का नियम, हमारे चैनल का नाम लिखेंगे आपको वीडियो मिल जाएगा। कोई भी आपको टॉपिक समझ में नहीं आता है, सिंपल से उसका नाम लिखिए, चैनल का नाम लिखिए और उसको ह-, आप सर्च कीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आगे पढ़ाने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ, ठीक है, कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आप class 12th के स्टूडेंट होंगे तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा class twelfth all video, class twelfth physics या भौतिक विज्ञान all video playlist, वहाँ पर आपको सीक्वेंस में एक एक वीडियो आपको मिल जाएगा। वहाँ पर लिंक पर क्लिक करके एक एक वीडियो को जाकर आप एक एक करके आप वहाँ से देख सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं आगे प्रतिरोध, ठीक है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रतिरोध बोर्ड एग्जाम में कभी भी पूछ लिया जाता है। दूसरा टॉपिक है प्रतिरोध।
ठीक है, तो प्रतिरोध का मतलब ही होता है अवरोध। प्रतिरोध का अर्थ क्या होता है? तो प्रतिरोध का अर्थ होता है अवरोध। अवरोध मतलब बाधा या रुकावट, ठीक है, आप कह सकते हैं अवरोध का मतलब बाधा या रुकावट, ठीक है, मतलब बाधा या रुकावट, मतलब सॉरी, मतलब ये है कि प्रतिरोध का मतलब ही होता है अवरोध। अवरोध का मतलब है मतलब बाधा या रुकावट। किसमें बाधा, किसमें रुकावट? तो मतलब जब चालक में हम प्रवाहित विद्युत धारा जब प्रवाहित करते हैं, जब धारा प्रवाहित करते हैं तो उसके मार्ग में क्या करता है? अवरोध का कार्य करता है प्रतिरोध। अवरोध उत्पन्न करता है, मतलब उसे रोकता है। जब धारा प्रवाहित करेंगे किसी चालक में ना तो उसे रोकेगा, तो उसे ही हम क्या कहेंगे? प्रतिरोध कहते हैं। तो सिंपल से आपसे कोई अगर पूछ दे कि प्रतिरोध किसे कहते हैं तो आप क्या कहेंगे कि धारा के मार्ग में, मतलब विद्युत धारा जो आई होता है उसे ही हम कहेंगे कि विद्युत धारा के मार्ग में उत्पन्न अवरोध को प्रतिरोध कहते हैं। सिंपल से आप कह सकते हैं डिफिनेशन क्या कहेंगे कि धारा मतलब विद्युत धारा के मार्ग में उत्पन्न अवरोध को प्रतिरोध कहते हैं। तो ये इसका अर्थ हो जाएगा। अर्थ क्या हो जाएगा? मतलब इसका अर्थ अगर हमसे कहें तो अर्थ हम क्या लिखेंगे, या आप छोटा सा अगर डिफिनेशन आपसे कोई अगर पूछ दे जल्द में तो आप क्या कहेंगे? आप डिफिनेशन में यही कह सकते हैं कि विद्युत धारा के मार्ग में उत्पन्न अवरोध को क्या कहते हैं? प्रतिरोध कहते हैं, ठीक है। तो ये आप कह सकते हैं डिफिनेशन, ठीक है, आप कह सकते हैं। परंतु आपको, आपको अगर बोर्ड एग्जाम में आ जाए तो क्या आप यही कहेंगे प्रतिरोध का? तो नहीं, आपको ये इसे अर्थ में लिखना है कि अर्थ में कहेंगे कि मतलब विद्युत धारा के मार्ग में उत्पन्न अवरोध को प्रतिरोध कहेंगे, ठीक है। तो आपको डिफिनेशन इसका जब क्या आ जाए, जब डिफिनेशन आपको क्या करना है, परिभाषा आपको क्या देना है, जब अगर बोर्ड एग्जाम में आ जाए तो हम प्रतिरोध का फॉर्मूला जानते हैं, I equal to क्या जानते हैं, V by R equal to V by V by I जानते हैं। ये हमने ओम के नियम से ही हमने प्रतिरोध का फॉर्मूला निकाला था, ठीक है। तो हम यदि, ठीक है, समझिएगा, यदि जो आई है, आई क्या है, विद्युत धारा है, और ये क्या है, विभव है, ठीक है, विभव है, ठीक है। तो यदि, यदि यहाँ पे जो आई है, आई को हम इकाई ले लेते हैं, जो विद्युत धारा है उसे इकाई मतलब एक एम्पियर ले लेते हैं, एक एम्पियर या हम कहेंगे एकांक, ठीक है, या हम कह सकते हैं इकाई, ठीक है, इकाई कह सकते हैं। तो यदि धारा को इकाई ले लिया जाए तो जो आर होगा वो क्या हो जाएगा, वो V के बराबर हो जाएगा, मतलब जो प्रतिरोध होगा वो विभव के बराबर हो जाएगा। तो हम ये भी कह सकते हैं प्रतिरोध के डिफिनीशन में क्या कहेंगे कि एकांक मतलब एक एम्पियर की, हम ऐसे भी कह सकते हैं कि एकांक, एकांक विद्युत धारा किसी चालक में एकांक विद्युत धारा प्रवाहित करने पर उत्पन्न, उत्पन्न क्या, उत्पन्न विभव प्रतिरोध कहलाता है। ऐसे भी आप कह सकते हैं, डिफिनीशन बहुत तरीके से कह सकते हैं, बस समझने की तो कोशिश है कि समझने हैं, इसी फॉर्मूले में ही तो डिफिनीशन आपका छुपा होता है, ठीक है, समझना होता है। क्या कहेंगे कि एकांक, एकांक विद्युत धारा में किसी चालक में, कोई भी चालक है उसी में न प्रवाहित करेंगे, तो किसी चालक में एकांक विद्युत धारा प्रवाहित करने पर चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव प्रतिरोध कहलाता है। समझ में आया? मतलब ये भी क्या है, विभव है, मतलब चालक के सिरों पर जो उत्पन्न विभव होगा वही तो है भी। आई क्या है, मतलब चालक में प्रवाहित विद्युत धारा है, तो हम क्या कहेंगे कि चालक में प्रवाहित विद्युत धारा, ठीक है। तो समझिए क्या कहेंगे कि एकांक, हमने विद्युत धारा को इकाई लिया है, तो हम कहेंगे चालक में एकांक विद्युत धारा प्रवाहित करने पर चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव को ही हम क्या कहते हैं, विद्युत सॉरी प्रतिरोध कहते हैं। तो ऐसे आप डिफिनीशन में कह सकते हैं। या दूसरा तरीका आपको तीस, दूसरा भी बता दूं तो यह कहेंगे कि चालक में, ये क्या है, चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव, ठीक है, आप क्या कहेंगे, चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव तथा चालक में प्रवाहित विद्युत धारा के अनुपात को प्रतिरोध कहते हैं। दो आपको बता दिया गया, दो डिफिनीशन, आप जैसे आपको समझ में आए वैसे लिखिए, ठीक है। आपको मतलब कोई भी फॉर्मूला है ना उसी में उसका डिफिनेशन छुपा होता है, आपको बस समझने की तो देरी है, आप समझ जाएंगे तो कभी भी आपको डिफिनेशन रटना नहीं पड़ेगा, आप वहाँ पे स्वयं आप मतलब बनाकर आप अच्छे से समझकर लिख सकते हैं। आप जानते हैं कि जब हिंदी में ये बटा का चिन्ह है, ठीक है, तो बटे का मतलब इसको अगर हिंदी में कहें तो अनुपात कहते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, ये जो चिन्ह है इसे अनुपात कहते हैं। तो ये क्या है, भी क्या है, चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव है, ये धारा क्या है, ये आई है, मतलब चालक में प्रवाहित विद्युत धारा है। तो क्या कहेंगे कि चालक में, चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव तथा चालक में प्रवाहित विद्युत धारा के अनुपात को प्रतिरोध कहते हैं। तो सिंपल से आपका हो गया प्रतिरोध। अब याद रखेंगे, ये तो हम इसका डिफिनीशन नहीं लिखवाएंगे, अगर लिखना है तो आप लिखिए, क्या लिखना है कि चालक में, चालक के सिरों पर लिखिए, चालक के सिरों पर उत्पन्न विभव चालक में प्रवाहित विद्युत धारा के अनुपात को प्रतिरोध कहते हैं। हो गया आपका डिफिनीशन, ठीक है। अब इसका आता है मात्रक, ठीक है, मात्रक, ठीक है, तो याद रखेंगे इसका मात्रक होता है सबसे पहला ओम, ठीक है, सबसे पहला होता है ओम। दूसरा इसका मात्रक होता है, यहीं से निकाल लेते हैं, विभव का मात्रक होता है वोल्ट प्रति आई का क्या होता है एम्पियर, एम्पियर, तो ये भी हो जाएगा वोल्ट प्रति एम्पियर, या इसी को, इसी को थोड़ा सा चेंज करके आपको दे दे जा, दे दिया जाएगा वोल्ट एम्पियर और ऊपर माइनस, मतलब इनवर्स लगा दिया जाएगा। तो ये तीनों ही इसके क्या है, इसके जो विद्युत जो प्रतिरोध है इसके मात्रक हैं, ओम, वोल्ट एम्पियर और वोल्ट, वोल्ट प्रति एम्पियर या वोल्ट एम्पियर इनवर्स, ये तीनों इसके मात्रक है। तीनों आपको याद रखना है क्योंकि बोर्ड एग्जाम में आपको घुमा के क्वेश्चन पूछता है, आपको कह देगा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में, मतलब बहुविकल्पी क्वेश्चन में आपको कहेगा कि प्रतिरोध का मात्रक है, आपने ओम याद किया होगा, आपको तीसरा नंबर वाला दे देगा, ठीक है। तो आपने तो ये याद किया है, आप सोचेंगे तो ऑप्शन में है ये नहीं है, तो ऑप्शन में भैया ये तीनों इसका मात्रक होता है, तो इसे भी याद रखेंगे तभी तो टिक मार पाएंगे आप सही से, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये क्या है। उसके बाद आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है एक ओम, ठीक है, एक ओम, ठीक है, समझिएगा, एक ओम का परिभाषा आपसे पूछ लिया जाता है कभी भी बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो एक ओम का परिभाषा हम कैसे कहेंगे, समझिएगा, हम जानते हैं कि आर बराबर क्या होता है, वी बाई आई होता है, समझिएगा, आर बराबर वी बाई आई होता है। यदि, यदि हम V इक्वल टू we जो भी क्या है, विभव है, ठीक है, विभव है। अब V को, V को यदि एक वोल्ट ले लिया जाए, एक, एक वोल्ट ले लिया जाए, और धारा जो है मतलब विद्युत धारा है वो आई है, उसे भी हम क्या ले लें, एक एम्पियर ले लें, ठीक है, एक एम्पियर ले लें, तो अब जो प्रतिरोध होगा, तब जो प्रतिरोध होगा वो क्या होगा, प्रतिरोध मतलब आर होगा, वो एक ओम होगा। समझ में आया क्या कहा जा रहा है? यहीं से आपको अगर मतलब बहुत ही तेज स्टूडेंट होंगे तो आप समझ गए होंगे हम समझाना क्या चाहते हैं। मतलब यदि विभव को हम एक वोल्ट ले लें और धारा को भी एक एम्पियर ले लें, तब जो प्रतिरोध उस चालक में उत्पन्न होगा उसे ही हम एक ओम कहेंगे। तो हम इसका डिफिनीशन कैसे कहेंगे कि कोसी, समझिएगा क्या कहा जा रहा है, किसी चालक में, किसी चालक में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित करने पर, ठीक है, समझिएगा, किसी चालक में एक एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित करने पर चालक के सिरों पर एक वोल्ट का विभव उत्पन्न हो जाता है, तो चालक में उत्पन्न प्रतिरोध एक ओम कहलाता है। समझ में आया? कितना मतलब अच्छे से आपको समझाया जा रहा है और बताया जा रहा है एक एक बात लिखकर, तो आपको याद हो जाना चाहिए यार। आए अगर आपको तो मतलब मैं समझ रहा हूँ, ठीक है, याद हो जाना चाहिए, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इतने मेहनत से आपको समझाया जा रहा है, इतने अच्छे से बार-बार आपको बताया जा रहा है, तो आपको मतलब मुझे नहीं पता चल पा रहा है कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप ही के लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं, ठीक है। फिर भी मैं आपको दो बार यह बता, बताऊँगा, ठीक है। क्या कहेंगे कि मतलब कोई भी चालक है उसी में तो हम धारा प्रवाहित करेंगे ना, तो हम कहेंगे किसी चालक में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित करने पर चालक के सिरों पर एक वोल्ट का विभव उत्पन्न हो जाता है, तो चालक में उत्पन्न प्रतिरोध एक एम ओम कहलाता है, ठीक है। मतलब किसी चालक में एक एम्पियर की जब धारा प्रवाहित करेंगे तो उसी चालक के सिरों पर ना एक वोल्ट का विभव उत्पन्न हो जाएगा, तब जो चालक का प्रतिरोध होगा ना उसे ही हम एक ओम कहेंगे। ये कंडीशन है कि एक ही एम्पियर की धारा प्रवाहित करना है तब चालक में एक वोल्ट का विभव उत्पन्न होगा, तब इन दोनों कंडीशन का जब पालन करेगा तो उसमें उस चालक में तब जो प्रतिरोध उत्पन्न होगा उसे ही हम एक ओम कहेंगे। ये कंडीशन है, ये शर्त है, तभी हम एक ओम कहेंगे। तो आपको बता दिया गया, ठीक है। तो अगर आप लिखना मतलब सुनकर आप लिख लिए होंगे, जो कमजोर स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं एक बार बोल रहा हूँ, आप स्वयं नोट्स बनाने के लिए मैं आपको लिखवाऊंगा नहीं, इसको मैं बोल दूंगा, आपको लिखना है। लिखिए, क्या कहा जा रहा है, किसी चालक में, लिखिए, किसी चालक में एक एम्पियर का विद्युत धारा प्रवाहित करने पर चालक के सिरों पर एक वोल्ट का विभव उत्पन्न हो जाता है, तो चालक में उत्पन्न प्रतिरोध एक ओम कहलाता है, ठीक है। तो उम्मीद है बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों अब हम देखेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी भी बोर्ड एग्जाम में आपसे जो क्या कहता है डेरिवेशन में पूछ लिया जाता है कि om ke niyamo ka satyapan कीजिए, तो आप मतलब बहुत ही मतलब हार्ड होता है, बुक में तो इतना हार्ड तरीके से दिया गया है, इतना बड़ा कर दिया गया है कि लड़के को मतलब देखकर ही डर लगता है, ठीक है। तो मैं आपको कहता हूँ, विश्वास दिलाता हूँ कि आपको यहाँ से याद हो जाएगा, आप समझ जाएंगे, और यहीं से आपको मतलब मैं कह रहा हूँ कि 90 प्लस आपको समझ में आ जाएगा। और आप स्वयं इसे एक बार प्रैक्टिस करने के बाद, इन पांच फॉर्मूलों को याद करने के बाद आप स्वयं ही आपको बना लेंगे, ठीक है। और आप पहले से अच्छे से पढ़ते हुए आ रहे होंगे ना, तो आपको ये फॉर्मूले लगभग याद होने चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब हम देखेंगे om ke niyamo ka satyapan, ठीक है। तो om ke niyamo ka satyapan, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी बहुत ही रात हो गया है और इस समय मैं वीडियो बना रहा हूँ, आ, मम्मी लोग तो सभी लोग सो गए हैं, ठीक है, फिर भी मैं आपको लिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो यार मैं भी मेहनत कर रहा हूँ, आप भी मेहनत कीजिए, आप मेहनत कर रहे हैं तो आपको फल मिलेगा, ठीक है। और मैं भी मेहनत कर रहा हूँ तो मुझे उम्मीद है कि आप मतलब अगर आप मतलब मुझे अपने मेहनत का फल देना चाहते हैं तो आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हो सके तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है। अब हम आगे देखने वाले हैं ओम के नियमों का सत्यापन। तो फिर भी मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि यार आपने इतने लोगों का सपोर्ट किया होगा, इतने लोगों का साथ दिया होगा, आपने इतने लोगों का मदद किया होगा, तो मुझे मतलब मेरा मदद कर देंगे तो क्या हो जाएगा, आप भी मेरा भी मदद कर दीजिए, ठीक है। क्योंकि अभी मैं शुरुआती वीडियो बना रहा हूँ तो बहुत ही आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, ठीक है, तो सपोर्ट कीजिए। चलिए आप देखते हैं ओम के नियमों का सत्यापन, जो कि मैं कह दिया हूँ पहले 90 प्लस आपको समझ में आएगा, आ, आप डेरिवेशन बनाना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो हम देखेंगे चौथा चौथा जो है ओम के नियमों का सत्यापन, ठीक है, या हम कह सकते हैं ओम के नियमों की गणना, ठीक है, सत्यापन या हम कह सकते हैं गणना, ठीक है, ऐसे, ठीक है। बुक में तो इसको बढ़ा चढ़ा के हेडिंग लिख दिया गया है, परंतु बात वही है कि ओम के नियमों का सत्यापन या गणना, ठीक है। तो अब हम देखेंगे ओम के नियमों का सत्यापन। तो इससे मैं पहले बता दूं कि देखिए ये एक ट्रिक है जिसको मैंने बनाया है, ठीक है, मैंने इसी ट्रिक से मैंने भी याद किया था। अब मैं चाहता हूं कि आप भी इसी ट्रिक के माध्यम से याद करें और इसको आप बना लें। तो ये पांच फार्मूला जो बताने वाला हूँ इसी पर आप ओम के नियमों का सत्यापन कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहला है कि विद्युत वाहक बल E इक्वल टू फार्मूला होता है, चलिए मैं रेड से नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है, आपको शायद मैं ब्लू से लिख दे रहा हूँ। विद्युत वाहक बल सबसे पहला फार्मूला होता है विद्युत वाहक बल ई से प्रदर्शित करते हैं वाहक बल को हमने बताया है। तो विद्युत वाहक बल भी E equal to V by L, V by L, जहाँ V क्या है विभव है और L क्या है चालक तार की लंबाई है, ठीक है, ये फॉर्मूला याद रखना है। दूसरा फॉर्मूला आपको याद रखना है जो बल का, F इक्वल टू क्या होता है, F इक्वल टू E और E होता है। ये E क्या है इलेक्ट्रॉन है, E क्या है विद्युत वाहक बल है, ठीक है। और तीसरा फॉर्मूला याद रखना है A equal to F by M, ये A क्या है त्वरण है, F क्या है बल है, M क्या है, M क्या है द्रव्यमान है। हम जानते हैं बल बराबर क्या होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण होता है, M क्या है द्रव्यमान त्वरण, और हम M को इधर भेज दें तो F by M equal to A, यही तो फार्मूला यहाँ पे लिखा गया है, A equal to F by M, ठीक है। तो ये क्या हो गया बल का फार्मूला है, ठीक है, सिंपल सी, तो ये लिखा गया है। चौथा फार्मूला आपको याद रखना है गति के प्रथम नियम से U, U equal to क्या होता है V, sorry V equal to V equal to U plus A T, ये होता है गति के प्रथम नियम से। और पांचवा आपको फॉर्मूला याद रखना है, पांचवा सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमने पहले ही आपको पढ़ा दिया है, इससे पहले वीडियो में पढ़ाया था कि विद्युत धारा और विद्युत धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध बताया था, I equal to N E V D into N E V D into A. ये हमने आपको पांच फॉर्मूले आपको बता दिया। इन्हीं फॉर्मूले को आपको बस याद करना है, आपका ओम का नियमों का सत्यापन हो जाएगा। समझिए कैसे, हम यहाँ से विद्युत वाहक बल E equal to V by L, यहाँ से ई का मान हम इसमें पुटअप करेंगे, समझिएगा ई का मान यहाँ पे रखेंगे, उसके बाद जब इसमें हम रख देंगे उसके बाद एफ का मान निकल गया, एफ का मान हम सिंपल से इसमें रखेंगे, उसके बाद जब ए का मान निकल गया तो ए का मान हम यहाँ पे पुटअप करेंगे, उसके बाद जब भी का मान निकल गया, भी मतलब क्या है, भी मतलब अनुगमन वेग ही तो है, वी डी अनुगमन वेग ही है ना वी डी, तो वी डी का मान हम यहाँ पे पुटअप करेंगे। और जब यहाँ हम चारों का मान ऐसे पुटअप करते हुए आएंगे तो यहीं पर हमारा ओम का नियमों का सत्यापन हो जाएगा। समझ में आया? तो ये फॉर्मूला, ये आप ट्रिक याद रखेंगे। ये क्या है, ये एक तरह से बहुत ही आसान करने के लिए हमने ये क्या है ट्रिक के माध्यम से हमने याद किया था। तो आप इस ट्रिक को नोट कर लीजिए, ठीक है, किनारे आप नोट्स में इसको लिख लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा फॉर्मूले को। इसी के माध्यम से देखिए हम कैसे सिद्ध कर रहे हैं, वैसे आप भी प्रूफ कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैं इसको मिटका रहा हूँ, ठीक है, आप भी नोट कर लिए होंगे, ठीक है, पॉज करके नोट कर सकते हैं, ठीक है। अगर नहीं किए हैं तो आप वीडियो को पहले करके आप देख सकते हैं और नोट्स कर सकते हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहले लिखेंगे ओम के नियमों का सत्यापन। तो यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कि चालक सिरों पर, चालक के सिरों पर उत्पन्न विद्युत वाहक बल, ठीक है, चालक के सिरों पर उत्पन्न विद्युत वाहक बल। तो विद्युत वाहक बल E इक्वल टू क्या होता है, V बाई एल होता है। तो ये हमने पहला फॉर्मूला यहाँ पे लिखा, ऐसे समीकरण फर्स्ट ले लेंगे, ठीक है। तो आप सोच रहे होंगे कि विद्युत वाहक बल बराबर फॉर्मूला बताया गया था E equal to, E equal to हमने बताया था आपको E equal to W by Q, ये हमने विद्युत वाहक बल का फॉर्मूला बताया था। तो ये कैसे हो गया भैया, ये भी फॉर्मूला होता है विद्युत वाहक बल का और ये भी होता है। ऐसे इसी फॉर्मूले के फॉर्मूले से क्या निकला है, ये भी निकला है, ठीक है। तो आपको मतलब एक फॉर्मूले से हमने अभी धारा घनत्व जब पढ़ाया था तो उसमें एक ही फॉर्मूले से हमने बहुत सारे फॉर्मूले निकाले थे ना, तो वो दोनों फॉर्मूले होते हैं, ठीक है। आपको बस बताया नहीं जाता है, तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि फॉर्मूला नहीं निकल सकता है। आगे हम जितना मान पुटअप करते जाएंगे वैसे फॉर्मूला निकलते जाएंगे। तो ये हो गया विद्युत वाहक बल का, ठीक है। अब हम तब, तब लिखेंगे, तब तब हम लिखेंगे चालक पर उत्पन्न बल, ठीक है, चालक पर उत्पन्न बल। तो बल का फॉर्मूला हम जानते हैं F is equal to क्या होता है, F is equal to E और ई, ई क्या है इलेक्ट्रॉन, और ई क्या है यहाँ पे विद्युत वाहक बल है। तो हम लिखेंगे समीकरण फर्स्ट से, ठीक है, यहाँ से हम इसको समीकरण सेकंड बना लेंगे, ठीक है, उसके बाद लिखेंगे समीकरण फर्स्ट से, ठीक है, समीकरण फर्स्ट से मतलब समीकरण फर्स्ट का मान इसमें पुटअप करेंगे तो यहाँ से क्या निकल गया, यहाँ से निकल गया F equal to E, और ई का मान यहाँ से we by L हो गया, तो we by L ये मान हमने निकाल लिया इसका, ठीक है, तो ये हो गया। अब हम आगे देखते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं, ठीक है, तो ये निकल गया। उसके बाद तब लिखेंगे तब, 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 तब हम लिखेंगे तब बल, ठीक है, तब बल का फॉर्मूला हम लिखेंगे, या आप लिख सकते हैं न्यूटन के दूसरे नियम से, आप ये भी लिख सकते हैं कि न्यूटन के द्वितीय नियम से, न्यूटन ने ही तो द्वितीय नियम दिया था, क्या दिया था, F is A equal to F by A, मतलब बल बराबर द्रव्यमान गुणे त्वरण, और इसको हमने क्या कर दिया, A equal to F by M भी लिख सकते हैं इस तरह के से। और यहाँ से एफ का मान हम इसमें पुटअप करेंगे, तो जब पुटअप करेंगे तो ए और एफ का मान आई ई भी बाई एल है, तो ई भी बाई एल और नीचे क्या है एम है, ठीक है, एम है कि नहीं, और इसके नीचे भी हम एक मान सकते हैं, और इसे हम क्या करेंगे ऊपर जाकर गुणा कराएगा, ये इसमें गुणा कराएगा। आपने अगर मैथ अच्छे से पढ़ा होगा तो समझ में आ रहा होगा, ऐसे होता है। उसके बाद ए का मान यहाँ से, तो ये ऊपर गुणा कराया तो ये क्या हो जाएगा ई भी, और ये एम जाकर इसमें गुणा कराया तो क्या हो गया एल एम। तो यहाँ से हमने ए का भी मान निकाल लिया, ए का मान निकल गया कि नहीं, ए का मान निकल गया ना। अब हम जानते हैं चौथा फॉर्मूला हमने आपको बताया था, इससे पहले ही बता दिया है। तब, तब आपको लिखेंगे तब, तब गति के प्रथम नियम, ठीक है, गति के प्रथम नियम हमने बताया था कि V equal to U plus A T, U plus A T. तो यहाँ पे जो V है, V क्या है, अनुगमन वेग है, और U का मान होता है शून्य, मतलब जो इलेक्ट्रॉनों का हमने पहले ही बता दिया है, इलेक्ट्रॉनों का जो प्रारंभिक वेग U है, इलेक्ट्रॉनों का प्रारंभिक वेग क्या होता है शून्य होता है, तो शून्य लिख दिया। और A का मान हम यहाँ से पुटअप करेंगे तो ये क्या हो जाएगा आई भी ई भी बाई एल एम, ये हो गया। और टी क्या है, यहाँ पे टी समय नहीं है भैया, यहाँ पे टी है श्रांति काल। मतलब जब हमने पहले आपको बताया था कि मुक्त इलेक्ट्रॉनों के दो सतत टक्करों के बीच के समय अंतराल को ही हम क्या कहते हैं, श्रांति काल कहते हैं। तो हमने पहले आपको बता दिया है श्रांति काल के बारे में। तो टी क्या है, श्रांति काल है, तो श्रांति काल हम यहाँ पर रख देंगे टाउ, ठीक है, टाउ से हम saranatikal को प्रदर्शित करते हैं। तो ये हो गया। अब तब ये आपका निकल गया, मतलब ये जीरो लिखने का कोई यहाँ पे मायने नहीं है, ठीक है, फिर भी मैंने यहाँ पे लिख दिया है आपको, ठीक है, समझने के लिए। उसके बाद यहाँ पे वी डी का मान हम निकालें तो V D equal to zero हट गया तो क्या हो जाएगा, ई वी टी मतलब टाउ बाई एल एम, ये आपका मान निकल गया, ठीक है, ये हो गया। तो समीकरण चार मान लेंगे, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद आपको पुनः लिखना है, तब, तब लिखना है विद्युत धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध, ठीक है, विद्युत धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध हमने देखा था, जो आई होता है वो N A V D into E होता है, ये हमने फॉर्मूला पढ़ लिया था। ये V और D को छोटा लिखना है तो D हो गया, ठीक है। उसके बाद इसको मान हम यहाँ पे पुटअप करेंगे, ठीक है, सिंपल सा मान पुटअप करेंगे तो I N लिख दिया, A लिख दिया, और इसका मान वी डी का मान यहाँ से, तो हम लिखेंगे E, कोष्ठ में कर लेंगे E V T by L M, ये लिख दिए, और उसके बाद ई है तो ई लिख दिया, ठीक है। ई क्या है, इधर गुणा में है ना, है ई इधर गुणा में है, ठीक है। उसके बाद हम चाहे तो कोष्टक हटा भी सकते हैं, तो ये क्या हो गया, ये I equal to N A E, समझिएगा ये सब गुणा में है, भी और टी और फिर से ई, ठीक है। अब बट्टे क्या है, एल एम है, ऐसे हम लिख सकते हैं ना, ठीक है। उसके बाद देखिए ई है और ई है, ये दोनों गुणा में है, तो ई ई गुणा कराएगा तो ई स्क्वायर हो जाएगा कि नहीं, मतलब ये दोनों गुणा करा दिए तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कि ई का स्क्वायर, मतलब ई दो बार है स्क्वायर, अभी इसको तोड़ेंगे तो ई इंटू ई लिख सकते हैं ना, तो ई स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे याद रखेंगे, यहाँ पर हम इसका ये सभी को हम इधर भेजेंगे, तो यहाँ से हम इधर भेजते हैं तो क्या निकल जाएगा, आई है, ये इधर क्या है भाग में है, इधर आएगा तो गुणा में हो जाएगा I L M, ठीक है, इक्वल टू क्या हो गया N A E square V और टी, ये हो गया। अब यहाँ से समझिएगा, इसको छोड़कर समझिएगा, इसको जो ये है ना, ये भी, इसको छोड़कर सभी इधर गुणे में है, इधर आएंगे तो भाग में आ जाएंगे, और इधर आई है, ये इधर गुणा में है, ये भी इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, ठीक है। तो हम इसको और इसको दोनों को हम इधर भेजते हैं, तो सबसे पहले हम इधर भेजेंगे एन ए वी डी, तो इसको क्या हम इधर भेजेंगे तो ए एल एम, और ये सभी इधर आ जाएंगे तो एन ए ई स्क्वायर और टाउ, ये इधर आ गया, और आई को हमने सीधा भी के नीचे भेज दिया, तो इधर गुणा में है और इधर गुणा में है, इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, we by आई हो जाएगा। ये हो गया कि नहीं। अब देखिए यहीं से आपका सूत्र प्रूफ हो गया, ठीक है, यहीं से आपका सूत्र प्रूफ हो गया। कैसे कि हम जानते हैं, हम यहाँ से नोट्स में आपको बता दे रहे हैं यहाँ पे कि हम, हम जानते हैं प्रतिरोध आर बराबर we by आई होता है, ये हमने फार्मूला जाना है। और यहाँ पे देखिए V by I, V by I यहाँ पे आ गया ना, तो we by आई की जगह पर हम आर लिख सकते हैं कि नहीं, हम लिख सकते हैं आर, मतलब इसके जगह पर भी हम आर लिख सकते हैं और इसके जगह पर, इन सभी के जगह पर भी हम आर लिख सकते हैं। क्यों, जब दोनों इक्वल में है, दोनों इक्वल में है, मतलब इसके बराबर ये है और इसके बराबर ये है और इसके बराबर क्या है, आर है, तो हम दोनों की जगह पर किसी जगह पर आर रख सकते हैं ना। तो मतलब इसका मतलब ये मिल गया कि ये जो मान है ये सभी मान क्या है, आर के लिए है, ठीक है। तो हम यहाँ से थोड़ा से मैं आपको मतलब मिटका दे रहा हूँ, ठीक है, आपके लिए थोड़ा सा बस मिटका दे रहा हूँ, या आपको शायद दिखाई दे रहा होगा तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कि इसके हम जगह पर हम आर रखें तो R equal to V by I हो जाएगा, we by आई हो जाएगा। और ये इधर आई, इधर क्या है, इधर आई भाग में है, इधर आएगा तो गुणा में हो जाएगा, तो यहाँ से भी समानुपाती, शायद आपको दिखाई नहीं दे रहा हो तो इधर मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है, ये आई इधर भाग में है, इधर आएगा तो गुणा में हो जाएगा ना, तो यहाँ से जो निकल गया V equal to R I हो गया, आर आई हो जाएगा ना, आर आई हो जाएगा। और आर यहाँ पे क्या है, नियतांक है, तो हमने ओम के नियम में थोड़ा सा पीछे भी लाया था, तो भी समानुपाती हो जाएगा और आई हो जाएगा। यही तो ओम का नियमों का सत्यापन है, ओम के नियमों को हमने प्रूफ कर दिया कि नहीं, यही है। मैं एक बार देख लूँ कि नीचे दिखाई दे रहा है कि नहीं, चलिए ठीक है, दिखाई दे रहा है, उतना बहुत है, ठीक है। मतलब आर बाई ये क्या है, आई इधर गुणा में था, इधर आके भाग हो गया, सॉरी भाग में था, इधर आके गुणा हो गया, तो यहाँ पे हो गया है आर इंटू आई, आर को हमने हटा दिया है तो समानुपाती का चिन्ह आया है, ठीक है, तो भी, भी समानुपाती क्या हो गया, आई। यही तो ओम का नियम था। तो ये आपका पुटअप बस करना है, आपको गुणा भाग आना चाहिए, ये आपका ओम का नियमों का सत्यापन हो गया। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिए होंगे। देखिए एक बार और बता दे रहा हूँ, सिंपल से इसको, इसको समझिएगा, इसको, इसको, देखिए ये चार फॉर्मूले आपको, पांच फॉर्मूले एक याद रखना है, एक ये, एक ए और एक ये और चौथा ये और पांचवा सबसे इंपॉर्टेंट ये। ये चार आपको पांच इंपॉर्टेंट फार्मूला, ये पांच इंपॉर्टेंट फार्मूला याद रहना चाहिए। और याद रखना है कि जो यहाँ पे जो टी होता है, जो यहाँ पे टी होता है वो श्रांति काल होता है, ये बात आपको पता होना चाहिए। तो आप अच्छे से इसको बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले तो ये आपका ओम के नियमों का सत्यापन हो गया। बस एक लास्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि वीडियो बहुत ही लंबा हो गया है, ठीक है। तो लास्ट इंपॉर्टेंट एक टॉपिक पढ़ाकर उसके बाद वीडियो को एंड किया जाएगा, जो है विद्युत धारा का, सॉरी, जो प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक, जो कि कभी भी बोर्ड एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो हम चलिए देखते हैं बहुत ही सिंपल माध्यम में प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है। तो इसको मैं मिटका दे रहा हूँ, ठीक है। मैं सभी वीडियो को सीक्वेंस में पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। भले ही वीडियो सब मेरा लंबा लंबा हो जाता है, अभी शुरुआती बना रहा हूँ तो मुझे, मैंने यूट्यूब पे देखा है ऐसे तो लोग कह रहे थे कि मतलब वीडियो ज़्यादा लंबा बनाएंगे तो आप पे व्यूज़ नहीं आएंगे, ऐसे वैसे बहुत सारे लोग बता रहे थे। तो उनके पास जो जानकारी है वो सही दे रहे थे, ठीक है। तो फिर भी मैं कोशिश करता हूँ, ठीक है, क्योंकि बारह का जो मतलब जो जो सिलेबस है वो बहुत ही मतलब बड़ा है, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि अगर छोटा छोटा वीडियो बनाऊँ एक एक करके तो ऐसे समझ में नहीं आएगा, अगर समझ में आ गया तो आपको मतलब बहुत देर हो जाएगा। इसलिए मैं एक ही टॉपिक में पाँच छः, एक वीडियो में पाँच छः टॉपिक आपको मतलब कवर कराता हूँ और उसके बाद मैं आपको बार बार समझाता हूँ, इसलिए वीडियो लंबा हो जाता है। नहीं तो एक बार समझाता है, एक बार मैं तुरंत लिखवा कर बात ख़त्म कर देता, तो वो मतलब थोड़ा सा मुझे संतुष्टि नहीं होता, इसलिए मैं बार बार आपको बताता हूँ, ठीक है। तो आप मतलब मुझे भी समझिए, आप मैं आपको समझ लूँगा जब आप कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट्स करेंगे, ठीक है। तो हम अब देखेंगे अंतिम कि प्रतिरोधों को प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है। मतलब प्रतिरोधों को प्रभावित करने वाले हम कारक देखेंगे। मतलब प्रतिरोध को कौन-कौन से कारक, कौन-कौन से जो हैं वो कारक हैं वो इसको प्रभावित करेंगे। मतलब प्रभावित करने का मतलब है कौन सा चीज़ों को बढ़ाया जाएगा तो प्रतिरोध भी बढ़ेगा, किसको घटाया जाएगा तो प्रतिरोध का मान भी घटेगा। तो हम प्रतिरोध का फॉर्मूला जानते हैं, आर इक्वल टू, हम यहाँ से जान गए हैं कि प्रतिरोध का मान इतना होता है, तो एल एम बटे क्या हो गया, L M N A E square into tau. ये क्या हो गया, ये प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक है, ठीक है। तो देखिए जो इसमें नियतांक होगा उसे हम क्या करेंगे, जो इसमें नियतांक होगा उसे हम छोड़ देंगे। तो नियतांक कौन कौन सा नहीं है, तो देखिए नियतांक जो नहीं है उसे हम याद रखेंगे। तो ये जो चालक तार की लंबाई है बढ़ा घटा सकते हैं, तो ये नियतांक नहीं है। चालक के मोटाई को हम बढ़ा सकते हैं, मतलब क्षेत्रफल को बढ़ाया जा सकता है या घटाया जा सकता है, तो ये नियतांक नहीं है। और जो क्या है श्रांति काल है, जो इसको हम बढ़ा या घटा नहीं सकते। तो ये तीन चीज़ें हैं जो निर्भर करती हैं, ठीक है। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं सबसे पहला कि आर समानुपाती एल, ठीक है। जो ऊपर होता है वो समानुपाती होता है, आर समानुपाती एल। मतलब कहने का मतलब है कि प्रतिरोध के ताप को हम बढ़ाएं, प्रतिरोध के किसी चालक में प्रतिरोध के मान बढ़ाएंगे तो चालक तार की लंबाई भी क्या होगी, बढ़ेगी। सॉरी, मतलब कहने का मतलब है कोई भी चालक तार है उसकी लंबाई को बढ़ाएंगे तो उसका मैं प्रतिरोध भी अधिक होगा। हम जानते हैं कि दूर तक अगर लाइट ले जाना होता है, जैसे क्रिकेट विकेट खेलते हैं तो वहाँ पे दूर तक लाइट ले जाना होता है तो तार हम बहुत मतलब लंबा यूज कर देते हैं, जिसके कारण वहाँ पे वोल्टेज बहुत ही कम, मतलब धारा कम प्रवाहित होती है, जिसके कारण, कारण क्या होता है, मतलब वहाँ पे प्रतिरोध बहुत अधिक हो जाता है, जिसके कारण ही क्या होता है उसमें बल्ब क्या होता है बहुत ही मतलब धीमा जलता है, ठीक है। उसी कहने का मतलब है कि लंबाई को बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध बढ़ेगा, और जब प्रतिरोध बढ़ेगा, प्रतिरोध का मतलब होता है धारा के मार्ग में अवरोध, तो जब प्रतिरोध बढ़ेगा तो धारा कम पहुंचेगी ना, धारा कम पहुंचेगी तो लाइट धीमा ही तो जलेगा। तो कुल कहने का बात यह है कि यदि हम चालक तार की लंबाई को बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध का मान बढ़ेगा। ये आप लिख लीजिएगा, लिखने का मन मतलब बहुत बोल रहा हूँ, ठीक है, तो अभी मतलब लिख लेंगे, ठीक है, लिखिए, आप लिख लीजिए, ठीक है। सबसे पहले प्रभावित करने में क्या लिखेंगे कि चालक तार के लंबाई को बढ़ाने पर प्रतिरोध का मान बढ़ता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पहला। दूसरा याद रखेंगे कि जो आर होता है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है ए अपान ए के, वन अपान ए के। ए क्या है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है। किसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, मतलब चालक तार के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल। कुल कहने की बात यह है कि अगर चालक तार के मोटाई को, यदि हम चालक तार के मोटाई को हम बढ़ा देना, यदि चालक तार के मोटाई को बढ़ा दें तो प्रतिरोध का मान घट जाएगा। समझ में आ रहा है, चालक तार के मोटाई को हम बढ़ा दें तो प्रतिरोध का मान घट जाएगा। मतलब यदि हम चालक जो तार है, जो तार है उसको हम मोटा कर दें तब जो प्रतिरोध का मान होगा वो घट जाएगा। जैसे मोटे तार को हम दूर तक ले जाए ना तो वहाँ पे भी तेज बल्ब मतलब क्या होता है, लाइट मतलब प्रकाश अधिक होगा। क्यों? क्योंकि हम जब मोटा तार का यूज करेंगे तो प्रतिरोध कम हो जाएगा, और प्रतिरोध कम होगा तो धारा अधिक प्रवाहित होगा ना, तेजी से प्रवाहित होगा, जिसके कारण बल्ब जलेगा। तो आप लिख लीजिएगा, लिखेंगे क्या कि चालक तार की मोटाई को बढ़ाने पर प्रतिरोध का मान घटता है, या ऐसे भी लिख सकते हैं चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल को बढ़ाने पर, बढ़ाने पर प्रतिरोध का मान घटता है, ठीक है। और तीसरा लिख लेंगे कि आर, आर व्युत्क्रमानुपाती वन अपान टी, ठीक है, वन अपान टी लिख लेंगे, वन अपान टाउ, ठीक है, वन अपान टाउ लिख लेंगे। मतलब यदि saranatikal के मान को हम क्या करते हैं, बढ़ाते हैं, इलेक्ट्रॉनों के बीच के समय अंतराल को हम बढ़ाते हैं तो उसमें उसके प्रतिरोध का मान घटता है। मतलब तापमान जो मतलब saranatikal है, saranatikal के मतलब किसी चालक तार के saranatikal के मान को बढ़ाने पर प्रतिरोध का मान क्या होता है, घटता है, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा। और चौथा याद रखेंगे, चौथा जो आर होता है वो क्या होता है, समानुपाती होता है ताप के, ठीक है, आर समानुपाती होता है ताप के। मतलब जो ताप को बढ़ाने पर, ठीक है, ये क्या है, ताप है, मतलब ताप को बढ़ाएंगे, यदि ताप को हम बढ़ा दें तो प्रतिरोध का मान भी क्या होता है, बढ़ जाता है। मतलब किसी चालक तार अगर गर्म हो जाए तो उसमें क्या होता है, धारा कम प्रवाहित होती है। इसीलिए मतलब ताप का अगर कोई चालक तार है वो गर्म हो जाता है तो उसमें क्या होगा, धारा कम प्रवाहित होगा। इसकी मतलब इसलिए कहा जा रहा है कि मतलब तापमान बढ़ेगा ना तो प्रतिरोध भी बढ़ेगा, और जब प्रतिरोध बढ़ेगा तो धारा का मान कम होगा कि नहीं। तो ये आपका पांच टॉपिक आपके क्लियर हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कमेंट कि कैसा लगा आपको वीडियो। बहुत ही मतलब बहुत रात हो चुका है और मैं वीडियो को मतलब एंड कर रहा हूँ, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, सपोर्ट कीजिए मेरा, ठीक है, कि मैं आपको अच्छे से अच्छे वीडियो और क्वालिटी में आपको प्रोवाइड करा सकूँ, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।